दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज से मैं एक नई सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूँ, गोल्डन GK सीरीज। इस सीरीज में दोस्तों मैं आपको डेली बेसिस 40-50 क्वेश्चन कवर कराऊंगा और ये सीरीज जो चलेगी OnlytopStudy चैनल पर चलने वाली है रात में नौ बज के पंद्रह मिनट पे। आप इसका टाइम और चैनल दोनों ही नोट कर लीजिए। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी, अ, कर रहे हैं दोस्तों, S S C, C G L, C H S L, ठीक है, जी डी आ रहा है अभी, रेलवे के एग्ज़ाम आने वाले हैं, सी टेट, अ, आपके बहुत सारे एग्ज़ाम हैं। मतलब आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की कर रहे हैं या फिर किसी भी पुलिस एग्ज़ाम की कर रहे हैं, तो आप इस सीरीज़ का एक भी पार्ट मिस मत करना। ये पहली वीडियो है, ठीक है। और प्रैक्टिस करिए बहुत ही अच्छे तरीके से। कितना स्कोर रहता है अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? ट्राई करिए और कमेंट बॉक्स में आंसर बताने की कोशिश करिए। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 21 अगस्त को, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा पहले क्वेश्चन का सही उत्तर। दूसरा क्वेश्चन आता है, हिडकल बांध किस नदी पर बना है? दोस्तों हिडकल बांध किस नदी पर बना है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा घाटप्रभा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन आता है, महाबलीपुरम के संस्थापक कौन है? दोस्तों महाबलीपुरम के संस्थापक है बिल्कुल नरसिंह वर्मन, यानी कि रा-, राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, प्रोटीन खालिस्तान से बना है। दोस्तों प्रोटीन किससे बना है? तो प्रोटीन बना है एमिनो एसिड से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है जी। पांचवा क्वेश्चन आता है, गन्ना एक संशोधित खाली स्थान है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा स्टीम, यानी कि तना। तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। मैं बहुत ही फटाफट कवर कराऊंगा दोस्तों, टाइम बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगा। और देखिए अभी न्यू ईयर का दोस्तों सबसे बड़ा ऑफर हमारा चल रहा है, जिसमें, आ, सबसे कम प्राइस होते हैं। न्यू ईयर पे सबसे कम प्राइस होते हैं। 6000 की क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF नॉर्मली डेढ़ सौ, एक सौ साठ, एक सौ अस्सी रुपये में मिलती है आपको, वो केवल 100 रुपये में मिल रही है। और 7000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो दोस्तों हमारी PDF है पूरी लूसेंट का निचोड़ है, मास्टर PDF है, ये केवल एक सौ दस रुपये में मिल रही है। दोनों के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप हमें व्हाट्सअप नंबर पे सबसे पहले मैसेज कर लेना, कोई भी डाउट होगा उसको क्लियर कर लेना और उसके बाद आप इस PDF को परचेज कर सकते हैं, इन दोनों PDF को, या फिर कोई भी एक परचेज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग हर एक दिन की वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, आपके पास सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। दोस्तों छठा क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, सिंकोलॉजी किसका अध्ययन है? जल्दी बताइए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा इकोसिस्टम, यानी कि पारिस्थितिकी तंत्र। तो राइट आंसर डी हो जाएगा। ऑलराइट, सातवां क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 है, वैदिक गणित का सबसे महत्वपूर्ण पाठ है।
तो राइट आंसर रहेगा सुलभ सूत्र, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट आता है, कांच की ऊष्मा प्रतिरोध किस्म है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा फ्लिंट ग्लास, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन आता है, हमारे सौरमंडल का सबसे निकटतम तारा कौन सा है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो अल्फा सेंचुरी इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, उपचरों के अध्ययन से संबंधित प्राणी शास्त्र की शाखा है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा हेरिटोलॉजी, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आता है, बाबर का मकबरा स्थित है। दोस्तों बाबर का मकबरा स्थित है काबुल, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह आता है, किस संविधान संशोधन से लोकसभा का कार्यकाल छह वर्ष किया गया था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबाना मत भूलिएगा, और आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, एक बार शेयर कर दीजिए, एक बार इस पहली क्लास को शेयर कर दीजिए। अगर इस पे अच्छा रिस्पॉन्स आया दोस्तों, एक एनर्जी बनी रहेगी मेरी भी, और मैं आपके लिए इसी प्रकार से डेली बेसिस पे वीडियो लेके आता रहूँगा और कभी भी शेयर करने के लिए नहीं बोलूँगा। प्लीज़ एक बार शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इस वीडियो को पहुँचाने की कोशिश करिए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, बंगाल का विभाजन किसके समय हुआ? दोस्तों बंगाल का विभाजन हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर्टीन है, सॉरी, मैक्सिको सबसे बड़ा उत्पादक है। देखिए मैक्सिको के बारे में आपने कई बार सुना होगा, मैक्सिको जो है वो सबसे बड़ा उत्पादक है दोस्तों चांदी का, सिल्वर का, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, किस वंश में सती का प्रथम उदाहरण मिलता है? दोस्तों सती का जो प्रथा प्रथम उदाहरण मिलता है वो मिलता है गुप्त शासन में, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, गुप्त वंश में। तो सोलहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लीवर, दूध, अंडे की जर्दी, मछली के यकृत के तेल के स्रोत का उल्लेख करें, कौन सा विटामिन होता है इन सभी में? तो राइट आंसर रहेगा विटामिन डी, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का सही आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आता है, बालों में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? दोस्तों बालों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो केराटिन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दोस्तों एट्टीन आता है, निम्नलिखित में से कौन एक उपचर का उदाहरण नहीं है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा समुद्री घोड़ा, ठीक है, सी हॉर्स, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा।
दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, भारत में पहला आम डाकघर कहाँ खोला गया था? देखिए भारत का पहला डाकघर दोस्तों कोलकाता में खोला गया था, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, कौन सी सब्जियों में विटामिन ए और सी की प्रचुरता होती है? कौन सी सब्जी है जिसमें विटामिन ए और सी दोनों होते हैं? तो राइट आंसर दोस्तों टमाटो यानी कि टमाटर हो जाएगा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, आ, पोलोनियम का तत्व की खोज किस वैज्ञानिक ने की है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा मैरी क्यूरी, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है, सूर्य से प्रकाश लगभग पृथ्वी पर पहुंचता है तो लगभग दोस्तों आठ मिनट में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत के लिए एक संघीय ढांचा सबसे पहले किसके द्वारा रखा गया था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एक्ट ऑफ 1935, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों चौबीसवां क्वेश्चन है, लंबी दूरी की फोटोग्राफी में कौन सी किरणें बहुत सहायक होती हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा अवरक्त किरणें, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, प्रसिद्ध गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है, स्थित था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आंध्र प्रदेश में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, भारत का पहला डिजिटल गांव कौन सा है? मेरे प्यारे दोस्तों भारत का पहला डिजिटल गांव अकोदरा है, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। दोस्तों सत्ताईसवां क्वेश्चन है, पीआईएल का पूर्ण रूप क्या है? देखिए पीआईएल दोस्तों होता है पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, यानी कि जनहित याचिका। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अट्ठाईसवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद बताता है कि जाति, धर्म, वंश, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए? तो अट्ठाईसवें क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आर्टिकल 15, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन आता है, खालिस्तान का उपयोग कृत्रिम उपग्रह में संचार के लिए किया जाता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रेडियो तरंगे, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी आता है, आकार के संदर्भ में नेपच्यून हमारे सौर मंडल में खालिस्तान पर है, कौन से नंबर पर है दोस्तों? तो राइट आंसर रहेगा चौथे नंबर पर, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आता है, खालिस्तान द्वारा टीकाकरण शुरू किया गया था। दोस्तों टीकाकरण की शुरुआत जो हुई थी वो एडवर्ड जेनर के द्वारा हुई थी, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा। दोस्तों बत्तीसवां क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से एक पंच प्रयाग में शामिल नहीं है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा प्रयाग शामिल नहीं है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, द्वार समुद्र किस वंश की राजधानी है? द्वार समुद्र दोस्तों होयसल की राजधानी है, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर आता है, गंधार कला खालिस्तान द्वारा सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ था। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा कुषाणों द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव आता है, बादामी चालुक्यों ने बादामी में स्थान, अ, स्थानांतरित होने से पहले पहली बार पर अपनी राजधानी बनाई थी। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा एहोल, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा पैंतीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, एजाडिरेक्ट इंडिका निम्नलिखित में से किसका वनस्पतिक नाम है? दोस्तों छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ये नीम का वनस्पतिक नाम है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, माजुली दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है कहाँ पर? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा असम में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, किस वंश के शासकों ने ब्राह्मणों और बौद्ध भिक्षुकों को कर मुक्त गांव देने की प्रथा शुरू की थी? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सातवाहन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन आता है, सितंबर 1998 में लैंडमाइन संधि किसके अनुमोदन से एक वैश्विक कानून बनाई गई? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, इथोपिया के, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी आता है, निम्नलिखित में से किस लौह अयस्कों में लौह तत्व की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा मैग्नेटाइट, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आता है, खालिस्तान समूह सत्रह से संबंधित सबसे कम अभिक्रियाशील तत्व है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आयोडीन, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों बयालीसवां क्वेश्चन आता है, भारत में पहली बार सांकेतिक मुद्रा शुरू की गई थी। दोस्तों भारत में पहली बार सांकेतिक मुद्रा शुरू की गई थी मोहम्मद बिन तुगलक के द्वारा, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री आता है, निम्नलिखित में से कौन एक आउट, आउटपुट डिवाइस है? दोस्तों इनमें से कौन सी एक आउटपुट डिवाइस है? Computer का क्वेश्चन है, तो इनमें से कोई भी आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो राइट आंसर डी हो जाएगा, ये सभी इनपुट डिवाइस हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है, किस लोकसभा अध्यक्ष ने मातोश्री पुस्तक लिखी है? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा सुमित्रा महाजन ने, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव आता है, विश्व का सबसे ऊंचा द्वीप है।
दोस्तों विश्व का सबसे ऊंचा द्वीप है न्यू गिनी, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा पैंतालीसवें क्वेश्चन का सही उत्तर। क्वेश्चन नंबर 46 है, ऋग्वेद में प्राय उल्लेखित शब्द यव का अर्थ क्या है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जौ, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47 आता है, इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दारा शिकोह, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 48 है, निम्नलिखित में से किसने वास्को डिगामा का कालीकट में स्वागत किया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? जमोरिन, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, दूर के चमकदार पिंडों के तापमान को खालिस्तान द्वारा निर्धारित किया जा सकता है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पायरोमीटर द्वारा, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 50 आता है, भारत में ब्रिटिश वर्चस्व की स्थापना में यह सबसे महत्वपूर्ण लड़ाई थी। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा बक्सर की लड़ाई दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में बनता है क्वेश्चन, तो सी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 51 आता है, पोष मेला स्थानीय कलाकार को लोक नृत्य, संगीत, भोजन और खालिस्तान की संस्कृति को प्रदर्शित करता है। 51 का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पश्चिम बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ, टेस्ट का क्वेश्चन है और कोशिश करिएगा कि इस क्वेश्चन का तो आंसर 100% करेक्ट हो जाए। क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध गोलकुंडा किला किस राज्य में स्थित है? मैंने इसी वीडियो के दौरान इस क्वेश्चन को कवर कराया है, तो फटाफट इस टेस्ट के क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा। और किसी भी एग्जाम के लिए दोस्तों तैयारी कर रहे हैं ना आप, तो या तो ये वाली PDF या ये वाली, कोई भी एक PDF परचेज कर लिए, दोनों मत करना, कोई भी एक PDF परचेज करिए। और इस PDF में दोस्तों ये सबसे बेहतरीन है अगर मैं बोलूँ तो, क्योंकि इस पर सिक्सटी थ्री के परसेंट के करीब ऑफर चल रहा है। ये भी बेस्ट है आपके लिए, क्योंकि ये ऑफर भी कभी नहीं चलता है और ये वाला तो कभी मिलेगा ही नहीं, क्योंकि ये तो मैंने जो ये ऑफर है ये स्टार्टिंग के 1000 बच्चों के लिए ही है। मतलब जब मैं, मेरा टारगेट है 1000 बच्चे जब इसको परचेज कर लेंगे तो मैं इसको ऑफर को बंद कर दूंगा। ठीक है, तो जो भी पहले आए पहले पाए वाला ऑफर है ये हमारा चलता रहेगा आ, जब तक, मतलब कब तक चलेगा दोस्तों ये 5-6 दिनों तक। ठीक है, आ, पहली तारीख तक चलेगा ये समझ लीजिए। तो आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे तब तक मैसेज करके कैसे भी करके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वैसे मैंने लिंक दोनों ही PDF के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना, आपके पास सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन पहुंचने स्टार्ट हो जाएंगे। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना दोस्तों।